हेलो दोस्तों आज 29 जुलाई 2021 के करन डेफर को डिसकर्स करेंगे तो आज का पहला को सने पहली बार राजा मिर्च को किस राज से लंदन को एक्सपोर्ट किया गया है तो इस कंसेप्शन ए नागालेंड से ठीक है तो 2021 के कुछ important product है जिसको अधर कंट्री में एक्सपोर्ट किया गया है फ्रोम इंडिया तो इसको revision कर लेते हैं तो मदुरही जास्मिन जिसको मल्ली कह जाता है इसको एक्सपोर्ट किया गया है USA and Dubai में फ्रोम तमिल नाडो लेटेकू जिसको बर्मिज ग्रेप्स के नाम से जानते हैं इसको एक्सपोर्ट किया गया है दुबई में फ्रोम आसाम ड्रेगन फ्रूट जिसको कमलम नाम से जानते हैं इसको एक्सपोर्ट किया गया है दुबई में फ्रोम महराश्रा जड़दा अलू मेंगो इसको एक्सपोर्ट किया गया UK में फ्रोम भागलपूर बिहार रेट राइस जिसको बाओ धान के नम से जानते हैं इसको एक्सपोर्ट किया गया USA में फ्रोम आसाम भलिया वीट इसको एक्सपोर्ट किया गया Kenya and स्रीलंका में फ्रोम गुजरात तो निकोले ओलिवीरा जो की बराजिल से बिलों करती है और यह साथ साल के उम्र में नासा के लिए सेवन एस्टरोइट को डिसकवर की है ठीक है तो नासा इसकी फुलफ़ों में National Aeronautics and Space Administration जिसकी हेड़कॉर्टर है USA की राजधानी वासिंग्टन डिसी में अगला कुसे ने चंद्रियान 3 अंत्रिक्ष मिशन को कब लोंच किया जाएगा तो इस कंस्प्शन A 2022 के कॉर्टर 3 में तो चंद्रियान 3 स्पेस मिशन को 2022 के कॉर्टर 3 यानिकी जुलाई से से सेप्टमबर के बीच में लोंच किया जाएगा तो चंद्रियान 3 यह एक Lunar Exploration Mission है जिसको लोंच करा जाएगा इस रोके दोरा और इसमें रोकेट यूज किया जाएगे GSLV Mark 3 तो इसको लोंच करने के लिए रोकेट यूज किया जाएगा GSLV Mark 3 ठीक है अच्छा यह लोंच कहां से किया जाएगे तो 37 धवन इस पेस सेंटर जो की आंद्रप्रदेस के स्री हर रिकोटा आइलेंड में इस थी थे तो चंद्रियान 1 इसको लोंच किया गया था 2008 में एंड चंद्रियान 2 इसको लोंच किया गया था 2019 में और इसके लिए रोकेट यूज किया गया था GSLV Mark 3 M1 ठीक है कौन सा INS यानिके इंडियन नेवल सीब एक्सरसाइज कटलेस एक्सप तक चलेंगे तो 27 जुलाज से 6 अगस तक और यह एक्सरसाइज क्यों क्या जा रहा है तो पर्मोट नेशनल एंड रिजनल मेरिटाइम सेक्यूरिटी इन इस्ट अफ्रिका एंड वेस्टन इंडियन ओसन ठीक है और इसमें पार्टिसिपेट करेंगे 12 इस्टन अफ्रिकन कं इस्टन इंडिया पलस वेरियस इंटरेशनल ओर्गनाइशन जैसे आई एम्यों इंटरपोल एंड यूनेफ़ तो आएम्यों यानिकी इंटरेशनल मेरिटाइम ओर्गनाइशन तो केनिया आपको मेप में यहां पर मिल जाएगा जिसके कैपिटल है नेरोभी और करन्सी है क केनियन सी लिंग ठीक है और यहां पर आपको मिल जाएगा केनिया का मॉंबसा को सने विस्व हैपेटाइटिस डे यान की वर्ल्ड हैपेटाइटिस डे कब मना जाता है तो इसको मार्क किया जाता है डवल्ड हेल्थ और्गनाइशन को दरह जिसकी हेड़कॉर्टर है सुज और । बुरुच बुलूंबर्ग इन्होंने हेपेटाइटिस बी वायरस की खोच की थी ठीक है तो इस बार 2021 में वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे की ठीम है याद रखेगा है दो 2021 में हेपेटाइटिस कांट वेड यह ठीम है इस बार के एड़ whippedis ये एक viral disease है और यह होता है ह हेपेटो-ट्रोपिक वायरेस के कारण जो हमारे लीवर को एफेट करता है जिसके कारण लीवर इंफलेमेशन यानि की लीवर में सूजन होता है ठीक है तो हेपेटाइडिस पांस तरगा होता है हेपेटाइडिस A, B, C, D and E ठीक है अगला कुछने किस देश ने ISS यानि कि International Space Station के लिए नवका मोडियूल को भेजा है तो इसका सब्सक्राइब रस्या ठीक है तो नवका Multipurpose Laboratory मोडियूल जो कि एक component है ISS का और इसको launch किया गया कजाकिस्तान से और यह 29 जुलाई यानि कि आज ही के दिन ISS यानि कि International Space Station से जाकर जूरेगा ठीक है अच्छा इसको launch करने के लिए rocket यूज क्या गया है proton M ठीक है अच्छा ISS यानि कि International Space Station यह 1998 से Space में है और यह Space Station 5 Space Agency का Space Station है तो इसमें कौन-कौन सामिल है NASA जो कि United States का है रोसकोसमोस यह की रसिया का है जाकसा जापान का है ESA यानि कि European Space Agency यूरोप का है और CSA यानि कि Canadian Space Agency कनाड़ा का ठीक है अगला कौन से विश्वक का सबसे बारा नीलम यानि कि सफायर किस देज में पाया गया है तो इस कंस्प्शन C सिरिलंका ठीक है और जिसकी वेट है 550 किलोग्राम या फिर इसको 2.5 मिलियन केरेट्स कर सकते हैं ठीक है और इस सफायर कि यानि कि नीलम की कोश्ट है 100 मिलियन डॉलर अगला कौन से ने इंडियन इंस्टिटूट ओफ फूड प्रोसेसिंग टेकनोलोजी कि सराज में स्थीत है तो इस कंस्प्शन ए तमिलन आटोमे ठीक है तो रिसेंटले भी लोगसभा ने दर नेशनल इंस्टिटूट ओफ फूड टेकनोलोजी इंटेप्रियूसिब एंड मेनेजमेन बिल 2021 को पास कर दिया है तो इस से पहले इस बिल को राजसभा ने पास किया था और रिसेंटले भी लोगसभा ने पास कर दिया है अगर प्रिसिडेंट अपना अनुमती यानि की एसेंड दे देते हैं तो ये बिल एक एक्ट बन जाए है ठीक है अच्छा इस बिल के जरे दो एजुकेशनल इंस्टिट को इंस्टिट ओफ नेशनल इंपोरेंस का दरजा दिया गया है यानि की आ इनई का टेग दिया गया है ठीक है तो वो दो इंस्टिट कौन-K़न से हैं तो पहला है आई-ाई-ाई-एफ-पी-टी यानि कि Indian Institute of Food Processing Technology जो कि Tamil Nadu मिश्थी थे दुसरा है NIFTEM यानि कि National Institute of Food Technology, Entrepreneurship and Management जो कि हर्याना मिश्थी थे अच्छा ये दोनों Institute Ministry of Food Processing Industries के अंदर आते हैं ठीक है अच्छा INI का अगर जिस Institute को TEC मिलता है तो उसको Government of India के तरह मतलब Government of India की तरफ से Special Funding and Recognition मिलता है अच्छा भी पर्जन टाइम 130 ऐसे इंस्टूट है जिसको INI का टेग मिला हुआ है अगला कुसने किसने हिंसा से परभाईद महिलाओ के लिए 24 by 7 helpline सेवा लॉंच किये वू लॉंच 24 by 7 helpline for women affected by violence तो इस कंस्वर्प्शन भी इस्मृति इरानी तो National Commission for Women का 24 by 7 helpline नमर को लॉंच करा है Minister of Women and Child Development इस्मृति इरानी ने ठीक है और ये नमर है 782717 0170 ठीक है अच्छा National Commission for Women जो की एक statutory body है ये कब बना था तो 1992 को headquarter है न्यू देली में और chairman है भी present है रेखा सर्मा अगला कसने केंद सरकार यानी की union government किस संस्थान के सहजोग से ABGC यानी की animation visual effects, gaming and comics के लिए National Center for Excellence को set up करेंगे तो इस कंस्वर्प्शन सी IIT Mumbai तो recently Ministry of Information and Broadcasting ने identify किया है ABGC sector as a sunrise industry ठीक है अगला कसने किस राज सरकार ने देवारनी योजना की शुरुवात की है तो इस conception D मद्दपरदेश ठीक है तो आयूस based economic upgradation scheme जिसका नाम है देवारनी योजना और इस scheme का objective है to improve people's health and livelihood of tribals यानकि आदिवासेओं के livelihood और लोगों के health को improve करना इसका objective है और इस scheme के तहद आयूस और tourism को एक साथ लाया जाएगा ताकि tribal areas में employment opportunities को boost मिल सके ठीक है तो मरत्परदेश जिसकी राज़ानी है भोपाल अभी present time CM है सिवराज सिंग चाहवान governor है अभी नया बने है मंगू भाई पटेल ठीक है अगला कुशन है पासियो डेल पराडो और बुयन रेटिरो पार्क किस देश में इस्थी थे तो इस conception ए इस्पेन में ठीक है तो ये पासियो डेल पराडो एंड बुयन रेटिरो पार्क ये इस्पेन की राज़ानी मेडरेट में इस्थी थे और रिसेंटली इसको युनेस्को वर्ल हेरिटर साइड में सामिल कर दिया गया है तो इंडिया से दो साइड को अभी रिसेंटली युनेस्को वर्ल हेरिटर साइड के लिस्ट में सामिल किया है तो वो कौन-कौन से हैं तो रिसेंटली रमपपा टेंपल जो कि तेलंगणा में स्ती थे और ये इंडिया का 39th UNESCO World Heritage Site बनाया ठीक है वहीं पर धोला विरा जो कि हरपन सीटी है और ये गुजरात में स्ती थे और ये इंडिया का 40वा UNESCO World Heritage Site बनाया ठीक है Stephen Wainberg निमलिकित में से किस देश से संबन्दित थे तो इस कंस्वप्शन ए अमेरिका ठीक है तो Stephen Wainberg ये अमेरिकन थेओरोटिकल फिजिसिस्ट है और इनको 1979 को फिजिक्स के छेत में नोबेल प्राइस से समानेत किया गया था और इनको ये नोबेल प्राइस दिया गया था और इनको नीदिन हो गया इसलिए चर्चा में है अगला कुशन है हाली में कौन वुमेंस नेशनल ओन्लाइन चेस टाइटल जीती है तो इस कंस्वप्शन ए वंतिका अगरवाल थे तो इस ओन्लाइन इविट को कंड़क्ट किया गया था ओल इंडिया चेस फेडरेशन के द्वारा तो रिविजन कर लेते हैं चेस से रिलेटेट तो अभी वन्यू मिस्रा जो की यंगेश्ट ग्रेंडमास्टर बना है इन दा वर्ल्ड अर्जुन कलियान जो कि तमिलनाडू से है यह 68 चेस्ट ग्रेंड मास्टर बना है इंडिया का गुकेस डी रिसेंटली इन्होंने गेलफेंट चलेंज को जीता है भी सभीता सिरी यह वुमेन इंटरेशनल मास्टर बनी है अभी रिसेंटली विश्वनातन आनंद जो कि इस पार्किसन ट्रोफी को जीते हैं ठीक है और यह भारत का पहला ग्रेंड मास्टर है यह प्रिब्रेश रहेगा कुस्टन है तो इसका अंसरा आप कमेंड में जोरू देजेगा कुस्टन है एक्सरसाइज इंदरा 2021 भारत और किस देश के बीच होगा